आज मैंने घर पे बनाया है मिलकेक बहुत ही आसान तरीके से इसका वीडियो में आपके साथ शेयर कर रहा हूँ I hope you like it मैंने लिया है देट लीट दूद और 200 ग्राम चीनी शुरू करने के पहले मेरे वीडियो को सब्सक्राइब कर दीजे लाइक करना मत भूलेगा और कमेंट बॉक्स में अपने रिव्यूस डाल दीजेगा प्लीज चलि लगातार चलाएगा और अगर हाई रखा तो दूद चल जाएगा तो इसे चलाते रहिए मैंने तो इसे लगभग लगातार चलाये है आप भी कोशिश करिएगा कि इसको लगातार चलाइएगा दूद को पकाते-पकाते हमें लगबग इसकी कॉंटिटी को हाफ करना है उसके बाद हम दूद को आगे प्रॉसेस करेंगे बैकग्राउंड में मैंने लगा ली है म्योजेक आप भी म्योजेक लगा लो क्योंकि भाई इसमें लगने वाला है टाइम यह देखिए दूद लगबग हाफ होने वाला है जब दूद हाफ हो जाएगा तो हमें इस दूद को फाड़ना है और दूद को फाड़ने के लिए हम यूज़ कर सकते हैं फिट के दी का नीमबू का विनेगर वाइट विनेगर और यह तो सिट्रिक आसे जो मार्केट में मिलता है तो मैंने यूज़ किया है नीमबू आप एक से दो चमश नीमबू का यूज़ कर सकते हैं और थोड़ा पेशन्स रखेगा क्योंकि लब शुरू में मैंने इसमें नीमबू डाला था तो मुझे लग रहा था कि मेरा दूद फट नहीं रहा है बट इवेंच्वली एंड में वो दानेदार एफेक्ट आ जाएगा जो एक मिलकेक में आता है तो आप परिशान मत होएगा आप इसको चलाते रहिए और जब तक आपका दूद हाफ ना हो पकते पकते उसके पहले आप नीमबू मढ डालेगा यह देखे दूद हमारा बहुत ही गाड़ा हो चुका है अब इसमें हलका हलका ताने वाला इफेक्ट आ रहा है यह देखे आपके स्पून के उपर हलके हलके दानों का फॉर्मेशन हो रहा है भश थोड़ी से मैनत और करनी है इस पूरे प्रोसेस को करते करते लगभग तेड़ घंटे लग गए मुझे तो जल्दबाजी के चक्कर में फिर से मैं बोल रहा हूं कि फ्लेम को हाई मत करिएगा और ना तो फ्लेम स्लो करके छोड़ दीजेगा अब देखिए अब टाइम आ चुका है चीनी डालने का इसमें चीनी मैंने डाल दी है चीनी आप अपने टेस्ट के हिसाब से ही डालेगा जितना मीठा आपको पसंद है उतना डालेगा मैंने तो लगबग 200 ग्राम चीनी का यूज़ किया है मेरे दूद की कॉंटिटी देड़ लिटर थी तो आप उसके हिसाब से थोड़ा सा फ्लक्ट्वेशन कर सकते हैं कॉंटिटी में अब चीनी वी धी में धी में इसमें गल जाएगी और 15 मिनिट तक इसको और चलाना है अब हमारे दाने बिलकुल फॉर्म हो चुके हैं मिठाई बिलकुल रेड़ी है थोड़ी सी चीज़े बचिए हैं जो हमें और कम्प्लीट करनी है हमें इसमें डालना है देशी घी जो किसी भी मिठाई के टेस्ट को एन्हांस करता है मैंने दो चम्मत देशी घी डाला है आप देशी की ज़रूर डालेगा मैं और कोई भी एक्स्ट्रा फ्लेवरिंग एजेंट का यूज नहीं कर रहा हूं ताकि इसका जो टेस्ट है वो बिलकुल प्यॉर रहे अब घी डालने के बाद एक दो मिनट तक इसको चलाईए और चला करके फ्लेम बन कर दीजे तो मिठाई तो हमारी रेडी है इसको सर्फ कैसे करना है प्लेटिंग कैसे करना है मैं आपको दिखा दे रहा हूं बाकि वीडियो अगर पसंद आया हो तो लाइक जरूर कर दीजे करेगा और अपने फ्रेंड्स और फ्रामिर के साथ जरूर शेयर करेगा तो बाई दो घंडी के मेरे तो जरूर की लेकिन एंड में जो मिला है ना इसकी लिए खुश्बू आ रही है कंट्रोल नहीं हो रहा मेरे से तो चलिए फ्लेम बन कर दिया है मैंने आप इसको एक प्लेट में लेरिंग कर देते हैं मैंने प्लेट ली थी इसमें लगबग एक इंच मोटी लेरिंग कर दी है और इसको फ्रिज में डाल दीजे लगबग आदे से एक घंडे के लिए ताकि यह सेट हो जाए अच्छे से और जब यह सेट हो जाएगा तब हम इस तो मिठाई तो रेड़ी है मैंने इसको काड़ भी दिया है अब मैं इसको खाने जा रहा हूं आप इस वीडियो को आप ट्राई करेगा घर पे मेरे कुछ बातों का ध्यान दीजेगा जो मैंने बताया और सो चलिए मिलता हूं मैं आपसे नेक्स वीडियो में एक नई रेशिपी के साथ एक नए एक्सपेरिमेंट के साथ तब तक के लिए खयाल रखेगा अपना टाटा ब जिर सेक्क जड़स, अबच means के hypoth吧, जो जब के लिए एक नसीच वीटर्द लिएमेंटा में जिए फदों कि कि झाल झाल